तो ईवल नन एक बहुत ही अच्छा नन था और उसके पास बहुत ज़्यादा पावर्स नहीं थे और इसको आखिर किसने दबाना शुरू किया, किसने इसको उकसाना शुरू किया, उसके बाद ये इस तरह का ईवल नन बना जो कि लोगों को अब मारता फिरता है, बच्चों को किडनैप करता है और उसे बहुत ज़्यादा टॉर्चर करता है। Hello guys, welcome back in three D kids. तो आज मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ईवल नन जो कि एक बहुत ही अच्छा इंसान था, जो कि बहुत ही एक अच्छा नन था, उससे किस तरह ईवल में कन्वर्ट हुआ। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही सब कुछ बताने वाला हूं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और आप लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कर दें और साथ वाले बेल आइकन को भी दबा दें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बात स्टार्ट करते हैं ईवल नन से, जिसका नाम वैसे तो ईवल नन है और अगर हम स्टोरी के हिसाब से देखें तो इसका नाम है सिस्टर मेडलिन और इसका एक दोस्त भी है, उसका नाम है सिस्टर एंडा। और ईवल नन एक ईवल नन होने से पहले एक गुड नन था और ये बचपन से ही बहुत अच्छा था और इसीलिए ये नन बन सका। तो इसके नन होने के बाद इसको अब कुछ खास करना नहीं था, बस इसको चर्च में ही रहना था और अपना पूरा लाइफ इस चर्च में बिताना था इसको। लेकिन यहाँ पर एक स्कूल भी था इसके साथ में ही, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा बच्चे पढ़ते थे और बहुत से लोगों की शादियाँ भी होती थी। लेकिन नन जो था वो शादी तो नहीं कर सकता था और ना ही कोई बच्चे को पाल सकता था। लेकिन एक दिन क्या हुआ कि इसे बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद थे और इसे बच्चों को पालना भी बहुत ज़्यादा पसंद था। तो एक दिन ये हुआ कि एक बच्चा इसने अडॉप्ट कर लिया, ठीक है। तो उस बच्चे का कोई वारिस नहीं था, इसलिए इस बच्चे को इसने अडॉप्ट कर लिया और उसके बाद तो इसने उसका नाम एलिसा रख दिया। ये उसको बहुत ही ज़्यादा प्यार से पालने लगा और उसको सिस्टर एंडा ने समझाया कि आप ये बहुत ही गलत कर रहे हैं, ये सही नहीं कर रहे हैं आप, इसको आपका नुकसान बहुत ज़्यादा होगा। लेकिन ये नन था, इसने ज़रा भी नहीं सुना सिस्टर एंडा का, अपने फ्रेंड का। अब सिस्टर मेडलिन और सिस्टर एंडा दोनों ने मिलकर उसकी बात छुपा दी और इस बात को छुपाने के बाद बहुत बरस इसके पास वो बच्चा था, लेकिन वो राज भी ज़्यादा वक्त राज न रह सका। तो फिर यूँ हुआ कुछ, तो बाहर के लोगों को पता चल चुका था कि सिस्टर मेडलिन के पास एक बच्चा है और उसका नाम है सिस्टर एंडा। तो इस लोगों ने उन बच्चे को देखा तो इन्हें लगा कि ये इसका नाजायज़ बेटा है, ठीक है। तो फिर उस लोगों ने इन दोनों को मारने का सोचा और एक दिन वो चर्च पर आए तो सिस्टर मेडलिन जो था वो छुप गया था, लेकिन सिस्टर एलिसा था, मतलब इसका बेटी था, वो वो इस इनको उठा कर ले गए। तो ये बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गया और बहुत ज़्यादा रोने लगा। तो ये आप देख सकते हैं ईवल नन के साथ एलिसा की, उसकी बेटी की भी पिक्चर साथ में है। तो यहाँ से इसका बैड लक स्टार्ट होता है और इन लोगों के साथ बहुत आप आप सोच सकते हैं कि बुरा हुआ।
तो ईवल नन उस अपनी बेटी को बहुत दिनों के ज़्यादा भी भुला न सका और भूलने भुलाने की कोशिश भी की, लेकिन वो उसको भुला न सका। वो उसे बार बार याद आता रहा और इसको बार बार रोने की अब आदत सी पड़ने लगी थी। अब ये रोने के बाद एक और काम भी करता था, ये अपने चर्च के किताबों को छोड़कर वो ये शैतानी किताबें पढ़ना शुरू कर दिया इसने, और इसकी हेल्प से इसने नॉर्मल चिकन को वो चिकन में कन्वर्ट कर दिया, जो कि बहुत डेंजरस हैं, बहुत ही खून ख्वार हैं और उसका मुंह बहुत ज़्यादा लंबा है। आप लोगों ने देखा होगा, वो आने वाला है हमारे इस वीडियो में। तो बेसिकली यही करता था और ये अब शैतान को धीरे धीरे बुलाने लगा था और अब इसके पास पावर्स आना शुरू हुए थे, ईवल्स पावर आना शुरू हुए थे।
As long as you don't shut up for once, I'm going to let go of my little friends. So be quiet.
तो ये लोग आप देख सकते हैं, ये चिकन है इसके।
Hi, pretty. How did you nap? After these days with me, I'm sure you will regret being a bad student.
तो अब इसके पास ईवल्स पावर आना स्टार्ट हुए थे और इसके पास एक और मसला भी था, वो ये था कि ये अब शैतान को एक और बच्चा डेली इसको
बलि के हिसाब से देना पड़ता था, उसको बलि चढ़ाया जाता था। तो ये रोज़ एक बच्चे को किडनैप करके और शैतान के सामने उस बच्चे का बलि चढ़ा देता था, जिसके बाद मतलब ये बहुत ज़्यादा ईवल होने लगा। अभी भी इसकी ईवल में कुछ कमियां थी, वो भी इस वीडियो को आप एंड तक देखेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये कंप्लीट ईवल बहुत ही गंदा नन किस तरह बन गया।
अब ये कहानी जो है ये तब की है तब रोड पैदा ही नहीं हुआ था और रोड को आने में अभी भी कुछ टाइम बाकी था। तो ये कहानी इस तरह का चल रहा था। तो आप लोग ये सोच रहे होंगे, आपके माइंड में ये सवाल आ रहा होगा कि फिर तो रोड ईवल नन का बेटा था तो इसलिए वो भी ईवल ही बना, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। वो रोड अपने डैडी के साथ रहता था और इसलिए वो ईवल नहीं था, वो एक अच्छा लड़का था। तो मैंने रोड का ऑलरेडी जो स्टोरी था वो मैंने अपलोड कर दिया है। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा तो वो आप लोग पहले वीडियो देख लें, आइस स्क्रीम फोर के नाम से उसका वीडियो है।
तो अब सिस्टर मेडलिन के साथ कुछ यूँ होने लगा कि वो अब शैतान को बहुत ज़्यादा बुलाने लगा और अब इसको अपने बच्चे की बहुत ज़्यादा याद तड़पा रही थी, एलिसा की इसको बहुत ज़्यादा याद तड़पा रही थी। तो फाइनली एक दिन इसके पास वो शैतान आ ही गया। तो उसने इसको कहा कि अगर तुम्हें बच्चा चाहिए तो आपको ये शर्तें मान लेनी चाहिए मेरी। तो इसने कहा ठीक है। तो वो शर्तें कुछ यूँ थीं, उसने कहा कि आपको चर्च के अंदर नहीं जाना चाहिए आज के बाद। तो उसने कहा ठीक है, मैं आज के बाद चर्च नहीं जाऊंगा, और वो स्कूल में ही रहने लगा। और दूसरी बात कि अगर उसने इसका पूजा करना छोड़ा तो वो ईवल हो जाएगा और बहुत ही गंदा दिखेगा, ये भी शर्त उसने रखा। तो इसने वो भी कहा कि ठीक है, ये भी शर्त मैंने मान लिया। तो फिर तो फाइनली ईवल नन जो है वो प्रेग्नेंट हो जाती है और उसके बाद इसके पेट में अब इस बार बच्ची नहीं एक बच्चा था, वो भी रोड था। तो गाइस आप लोगों को इस ईवल नन का रियल स्टोरी कैसा लगा आप मुझे कमेंट में बताएं, और आप मुझे ये भी बताएं कि इसका मैं पार्ट थ्री यानी कि ईवल नन का एक और भी रियल स्टोरी बनाऊंगा, वो मैं आप लोगों के साथ कब शेयर करूं। तो I hope आप लोगों को ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो हमारा पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगली ऐसे ही नई किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। बाय।